हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की कोई भी बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों के लिए है Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जो प्रोवाइड करता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते हैं क्या करना है। Class 9th mathematics quadrilateral chapter number 8 में आज हम लोग बात करने वाले NCERT Examples, और एग्जाम्पल्स होने वाले हमारे 1 से लेकर 3 तक। तो सबसे पहले Video को आप लोग लाइक कर दीजिए, क्योंकि बहुत ज्यादा मजा आने वाला है आज के इस लेक्चर में, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने पास एक रेक्टेंगल में एक हर एक एंगल 90 डिग्री क्यों होता है, क्योंकि यही आपका पहला एग्जाम्पल है। उसका कहना है show that each angle of a rectangle is a right angle, मतलब कि 90 डिग्री का। अच्छा, अब इसका क्या कहना है भाई? इसका ये कहना है कि हर एक एंगल कितना होता है, 90 डिग्री का होता है। सबसे पहले तो मैं एक प्यारा सा मस्त सा क्या बनाऊंगा, एक रेक्टेंगल बनाऊंगा, एक रेक्टेंगल बनाऊंगा जिसका नाम है एबीसीडी। ठीक है, ठीक है। और आपको ये बात तो पता है कि ये जो रेक्टेंगल है ये एक स्पेशल टाइप है किसका, पैरेललोग्राम का। याद करो क्वाड्रिलेटरल, quadrilateral के तीन बेटे थे, एक था ट्रेपेजियम, एक था पैरेललोग्राम और एक था काइट। पैरेललोग्राम के भी तीन बेटे, रोम्बस, रेक्टेंगल और स्क्वायर, है ना? याद है ना? याद है सर जी, याद है, कैसे भूल सकते हैं। तो बस वही चीज यहां पे करनी है कि आपके पास एक पैरेललोग्राम एक रेक्टेंगल कब होता है, एक पैरेललोग्राम एक रेक्टेंगल कब होता है कि जब एक एंगल अपोजिट साइड्स तो इक्वल, जब एक एंगल कितना हो, 90 डिग्री का हो, है ना? ठीक है, तो यहां पे हम लोग लिखेंगे अच्छे मस्त तरीके से। क्या लिखोगे आप लोग कि अ रेक्टेंगल, या फिर ऐसा लिखो a parallelogram is a rectangle in which one angle is 90 degree, जिसमें कि एक एंगल कितने का होता है जी, 90 डिग्री का होता है। ये बात आपको बहुत अच्छे से पता है। अच्छा, बहुत शानदार तरीके से ये बात तो क्लियर हो गई। अब हम लोग क्या बोल रहे हैं कि let ABCD, let ABCD is a rectangle. हमारे पास क्या है, एबीसीडी एक रेक्टेंगल है जिसमें कि in which angle A 90 degree है। हमने क्या लेट कर लिया कि हमारे पास एबीसीडी एक रेक्टेंगल है जिसमें कि एक एंगल मेरे पास क्या है, 90 डिग्री का है। मुझे क्या प्रूफ करना है, मुझे तो प्रूफ करना है कि मेरे पास सारे के सारे एंगल, टू प्रूफ, मुझे क्या प्रूफ करना है कि मेरे पास एंगल ए हो, चाहे एंगल बी हो, चाहे एंगल सी हो, चाहे एंगल डी हो, each angle of a rectangle is 90 degree. मुझे तो ये प्रूफ करना है, मुझे तो ये प्रूफ करना है कि मेरे सारे एंगल कितने के हैं, 90 डिग्री के हैं। तो मैंने लगाया थोड़ा सा, ज्यादा भी नहीं, थोड़ा सा क्या दिमाग, अच्छा, और मैं उतर गया सीधा और सीधा कहां पर, प्रूफ पे। अब मैंने थोड़ा दिमाग इसमें लगाया तो मैंने ये सोचा कि यार चलो ठीक है, ये मेरे पास 90 डिग्री है, ये चीज मुझे पता है क्योंकि ये जो एक रेक्टेंगल है, ये जो एक रेक्टेंगल है, ये एक पैरेललोग्राम है। A parallelogram is a rectangle in which one angle is 90 degree, ये बात आपको पता है। अच्छा, फिर मेरे को तो यार ये प्रूफ करना है कि सारे एंगल 90 डिग्री के, तो सारे एंगल में 90 डिग्री कैसे प्रूफ करूं? तो मैंने बोला कि यहां पे मेरे पास क्या होता है, अगर मैं, सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से, अगर मैं ऐसा बोलूं कि यहां पे आपके पास ये वाली और ये वाली, क्योंकि एक पैरेललोग्राम है तो यहां पे ये दोनों लाइंस पैरेलल और ये एक ट्रांसवर्सल, हाँ या ना? अरे खुद देख लो, खुद देख लो, और अगर इससे समझ में नहीं आ रहा तो लो मैं थोड़ा सा अच्छे से डार्क कर देता हूं भाई। मेरा ये कहना है कि अगर ये एक पैरेललोग्राम है तो ये दोनों साइड क्या हो जाएंगी, पैरेलल, और ये क्या हो जाएगा, एक ट्रांसवर्सल हो जाएगा, हो जाएगा ये दोनों लाइन पैरेलल और ये एक ट्रांसवर्सल। तो ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। और वो दोनों एंगल्स है कौन से, ये दोनों एंगल्स है कौन से, को इंटीरियर एंगल्स है। तो sum of two co interior angles है ना, कितना होता है आपके पास, 180 डिग्री होता है। कितना होता है, 180 डिग्री होता है। Sum of two co interior angles आपके पास कितना, 180 डिग्री। तो बस अब आपको क्या लिखना है, अब आपको लिखना है कि AD, since AD is parallel to BC है ना, और एबी एक ट्रांसवर्सल, और एबी क्या है आपके पास, एक ट्रांसवर्सल है, तो आप क्या बोलोगे? तो आप बोलोगे angle A plus angle B is equals to 180 degree. Angle A plus angle B is equals to 180 degree. और रीजन क्या बोलोगे? Sum of two cointerior angles. ये दोनों कौन से एंगल्स हैं? को इंटीरियर एंगल्स हैं। अब मुझे पता है एंगल ए तो मेरे पास कितने का है? 90 डिग्री का है, और एंगल बी बराबर 180 डिग्री, तो एंगल बी कितने का हो गया? 90 डिग्री का हो गया। क्या ये बात बहुत ही बढ़िया और बहुत ही दमदार तरीके से आपको समझ में आई? हाँ जी, क्यों नहीं आएगी सर जी, बिल्कुल आएगी, बिल्कुल आएगी, आप समझाओगे तो क्यों नहीं आएगी। अच्छा, अब सिमिलरली, सिमिलरली आप ऐसा बोल देना, आप ऐसा बोल देना, क्योंकि ये एक पैरेललोग्राम है, क्योंकि ये एक पैरेललोग्राम है, तो मेरे ख्याल से एंगल ए और एंगल सी बराबर होंगे। रीजन आप लोग बताओ, क्या opposite angles of a parallelogram are equal ना? हाँ जी, opposite angles of a parallelogram are equal, तो एंगल ए एंगल सी के बराबर हो जाएगा, एंगल बी एंगल डी के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। तो इधर मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं कि आपको ये चीज तो पता होगी कि जो एंगल ए है वो एंगल सी के बराबर है और जो एंगल बी है वो एंगल डी के बराबर है, है ना, ठीक है ना, ठीक है सर जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो मैं इसको इसके नीचे रख रहा हूं और यहां पर मैं लिख रहा हूं, इधर, इधर मैं लिख रहा हूं क्या कि opposite angles of a parallelogram, है ना, क्योंकि यार मुझे ये बात पता है कि जो एंगल ए है वो एंगल सी के बराबर हो जाएगा और जो एंगल बी है वो एंगल डी के बराबर हो जाएगा, opposite angles of a parallelogram. Therefore आपको ये शो हो गया कि each angle of a rectangle is a right angle, ठीक है। तो यहां पे लिख देना therefore each angle of a right angle, each angle of a parallelogram, each angle of a rectangle is a right angle. समझ गए बात को? समझ गए सर जी। तो ऐसे हो जाएगा आपका एग्जाम्पल नंबर वन। जल्दी से एक बार देख डालो भाई, जल्दी से एक बार देख डालो, बहुत ज्यादा आसान है, बहुत ज्यादा बढ़िया और मस्त तरीके से आपको बस एक एक चीजों को अच्छे तरीके से लिखना है, क्योंकि आप अगर एक एक चीज को अच्छे तरीके से लिखोगे, एक एक चीज को अच्छे तरीके से बताओगे, तब सामने वाला समझ पाएगा और तब आप उसको अच्छे से समझा पाओगे। और जब आपने अच्छे से उसको समझा दिया, जब आपने अच्छे से उसको कर दिया, तो आप बढ़िया तरीके से ये चीज को कर सकते हो, है ना। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर जी। अब हम लोग करते हैं कौन सा वाला, अब हम लोग करते हैं ये वाला। क्या बोल रहा है, आइए देखते हैं। Show that the diagonals of a rhombus are perpendicular to each other. अब हमें क्या करना है, अब हमें रोम्बस का केस आ गया। चलो यार रोम्बस भाई से डील करते हैं। रोम्बस भाई क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। बनाऊं क्या रोम्बस बनाऊं एक, लो रोम्बस बनाता हूं एक। ये भी तो एक पैरेललोग्राम ही होता है ना, ठीक है। तो कुछ ऐसा बना लूं या फिर ऐसे ही बनाऊं रोम्बस, ठीक है, लो ऐसा बना दिया। ए बी सी और डी, और इनके क्या है, डायगोनल्स है। तो हमें ये शो करना है कि इनके डायगोनल्स क्या है, परपेंडिकुलर है एक दूसरे के साथ, मतलब कि 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, सीधा सिंपल सी बात बोल, बोलूं तो, है ना, ठीक है। तो आइए, अब अगर आप लोग इसके सोल्यूशन की बात करोगे तो सबसे पहले तो आपके पास क्या है, गिवन आना चाहिए। और गिवन क्या है आपके पास कि आपको डायगोनल्स रोम्बस के, ठीक है, परपेंडिकुलर है एक दूसरे के साथ। पर गिवन क्या है, गिवन ये कि एबीसीडी एक रोम्बस है। एबीसीडी क्या है, एक रोम्बस है, जिसमें कि जिसमें कि आपके पास A B, B C, C D और डी ए, क्या चारों साइड बराबर है, है ना। ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए। क्लियर है ये बात, बहुत अच्छे से क्लियर है सर जी। अब ये बात तो चलो ठीक है हो गई, अब हमें क्या प्रूफ करना है वो बताओ। तो टू प्रूफ कि आपके पास डायगोनल्स रोम्बस के क्या करते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे के साथ। अगर डायगोनल्स परपेंडिकुलर है एक दूसरे के साथ, मतलब कि आपको एटलीस्ट ये वाला एंगल, या तो फिर अगर मैं बोलूं, या तो फिर अगर मैं बोलूं तो ये वाला एंगल, कोई भी एक एंगल को 90 डिग्री आपको शो करना होगा। कोई भी एक एंगल मतलब ये वाला कर दो, ये वाला कर दो, ये वाला कर दो, कोई सा भी कर दो, आपके पास एक एंगल 90 डिग्री आपको शो करना होगा। तो अब आप कैसे करोगे भैया एक एंगल 90 डिग्री, क्योंकि अगर आप एक एंगल कर दोगे ना तो सारे के सारे एंगल्स हो जाएंगे वो 90 डिग्री के। अब मैंने दिमाग लगाया और मैंने बोला भाई देखो रोम्बस दिया हुआ है मेरे को, तो मैं एक काम करूंगा। मैं क्या करूंगा जी, एक काम करूंगा। वो काम क्या है कि मैं एक ट्रायंगल लूंगा सबसे पहले तो ये वाला, और, और एक ट्रायंगल लूंगा मैं ये वाला, देखो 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 ये वाला। तो इन दोनों ट्रायंगल में, इन दोनों ट्रायंगल में अब आपके पास क्या है, सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से। इन दोनों ट्रायंगल में अब आपके पास क्या है कि आपके पास CD बराबर एडी है। सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना कि आपके पास गिवन क्या क्या है मेरे भाई। आपके पास एडी और सीडी बराबर है, पूछो कैसे? अरे देखो ना, एडी और सीडी बराबर है रोम्बस की साइड से यार। अच्छा, ओडी ओडी क्या हो जाएगा? ओडी ओडी कॉमन हो जाएगा दोनों ट्रायंगल में। और तो और भाई हम ये चीज जानते हैं कि डायगोनल्स जो आपके इसके होते हैं रोम्बस के, वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, मतलब कि ये वाला इस वाले के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। Diagonals of a rhombus bisects each other ना, बाइसेक्ट करते ना एक दूसरे को, मतलब कि OA बराबर OC हो जाएगा। तो उस हिसाब से ये दोनों, सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से, उस हिसाब से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब कॉन्ग्रुएंट प्रूफ अगर हम लोगों ने कर दिया है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कितना हो गया जी, 90 90। अरे नहीं सर, ये वाला और ये वाला एंगल इक्वल हो गया बाय सीपीसीटी। चलो पहले तो इतना करो, पहले इतना करो कि आप इन दोनों ट्रायंगल को ले लो और इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, करते हैं। बहुत ज्यादा आसान है, टेंशन नहीं लेना, बहुत ज्यादा आसान है ना। तो आप क्या कर रहे हो, आपको COD 90 डिग्री शो करना है, कोई भी एक एंगल, कोई भी एक एंगल। हम लोग बोल रहे हैं यहां पर ये वाला सीओडी हमें क्या करना है, 90 शो करना है, क्योंकि अगर एक 90 हो गए तो सारे 90 हो जाएंगे। क्लियर है? चल, और इससे हम लोग क्या प्रूफ कर डालेंगे कि डायगोनल्स रोम्बस के क्या है, परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे के साथ। अच्छा, अब हम लोग आ रहे हैं प्रूफ पे। तो मैंने बोला कि अब मैं प्रूफ करूंगा कुछ ऐसे कि मैं दो ट्रायंगल ले लूंगा, एक रेड वाला और एक येलो वाला, ठीक है। तो इन ट्रायंगल डीओसी और ट्रायंगल डीओए, इन दोनों ट्रायंगल में जब मैंने देखा, सुनना, इन दोनों ट्रायंगल में, इन दोनों ट्रायंगल में जब मैंने देखा तो मुझे ये पता चला है कि यार ये वाले डीओसी का, ये वाले डीओसी का और ये वाले डीओए का जो डीसी है वो डीए के बराबर है। जो डीसी है, जो डीसी है वो डीए के बराबर है। रीजन क्या? अरे sir ji sides of a rhombus, क्या sides of a rhombus given लिख दो ना, गिवन लिख दो सीधा सीधा। अच्छा, ओडी रेड वाले का, ओडी येलो वाले का कॉमन है, ओडी बराबर ओडी, क्या लिखोगे, कॉमन। चलो बहुत शानदार। अब रेड वाले का ओसी और येलो वाले का ओए बराबर है, ओसी बराबर ओए, ओसी बराबर ओए, और ओसी बराबर ओए क्या लिखोगे आप लोग, लिखोगे कि diagonals of a, diagonals of a rhombus bisects each other. ठीक है जी, ठीक है। तो दोनों ट्रायंगल आपके क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, समझना। तो triangle DOC is congruent to, देखो कहां से कहां गया, डीओसी गया, मतलब डबल साइड फिर ट्रिपल साइड, तो उस हिसाब से कॉन्ग्रुएंट टू डीओए, समझ रहे हो ना, is congruent to triangle DOA. और रीजन क्या लिखोगे, देखो भाई तीनों साइड तो आई, तो by side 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 congruency criteria से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए मेरे, कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब दोनों ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रुएंट हो गए तो मैं बोल रहा हूं कि डीओसी का जो ये वाला एक एंगल था और डीओए का जो ये वाला एक एंगल था, वो दोनों एंगल क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्या बोला मैंने, डीओसी का जो वो वाला एंगल और डीओसी डीओए का वो वाला एंगल है ना, ठीक है। तो मैंने लिखा देयरफॉर एंगल डीओसी बराबर एंगल डीओए, और रीजन क्या बोलोगे, by corresponding parts of congruent triangles. ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब मैं एक चीज जानता हूं यार, मैं एक चीज तो जानता हूं कि अगर मेरे पास एसी एक लाइन है और ओडी क्या है, एक एडजेसेंट साइड, समझना बहुत ज्यादा ध्यान से, तो मेरे पास ये वाला जो एंगल है प्लस ये वाला जो एक एंगल है, इन दोनों का सम 180 डिग्री हो जाएगा। कैसे, क्योंकि ए बी एसी क्या है, एक लाइन सेगमेंट है, एसी क्या है, एक लाइन है, है ना, ठीक है। तो इन दोनों पे मेरे पास बनने वाले दोनों एंगल का सम 180 डिग्री लीनियर पेयर बोलता है। तो एंगल डीओसी बराबर प्लस एंगल डीओए बराबर 180 डिग्री। सुनना, angle DOC plus angle DOA बराबर 180 डिग्री, और रीजन क्या बोलोगे, रीजन बोलोगे sir ji linear pair, linear pair. अच्छा, अब डीओसी, आपको डीओसी 90 करना है ना, क्योंकि एक एंगल कोई भी 90 कर दो तो वो पता चल जाएगा कि सारे डायगोनल्स, मतलब जो दोनों डायगोनल्स है ना रोम्बस के, वो क्या है, परपेंडिकुलर है एक दूसरे के साथ। अगर आपने एक एंगल भी 90 कर दिया तो, अब मैं बोल रहा हूं कि डीओसी तो डीओसी रहने दो, डीओए की जगह डीओसी लिख सकते हो, हाँ यार प्रूफ्ड अबव। तो ये हो गया एंगल डीओसी प्लस डीओए की जगह एंगल डीओसी बराबर 180 डिग्री। बहुत शानदार सर जी, बहुत शानदार। अब इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, तो अब बस ज्यादा कुछ नहीं बचा, एक स्टेप में ये क्वेश्चन खत्म, एक स्टेप में ये क्वेश्चन खत्म। यार डीओसी और डीओसी टू ऑफ एंगल डीओसी बराबर 180 डिग्री, तो एंगल डीओसी बराबर कितना, 90 डिग्री, हो गया खत्म। एंगल डीओसी कितना, 90 डिग्री, बस हो गया प्रूफ। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो।
ले लिया, आगे की बात कर सकते क्या? बताओ बताओ बताओ, जल्दी देख लो भाई। एक एंगल आपने 90 डिग्री का प्रूफ कर लिया, जल्दी से बताओ, स्क्रीनशॉट ले ले, बहुत शानदार। अब जरा एग्जाम्पल नंबर थर्ड ट्राई करो, जल्दी से ट्राई करो। चले एग्जाम्पल नंबर थर्ड आ जाओ। क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है? एग्जाम्पल नंबर थर्ड का कहना है कि एबीसी आपके पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से, एबीसी आपके पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें एबी और एसी बराबर है, है ना। एबी बराबर क्या है? एसी है। अच्छा, अब एडी बाइसेक्ट कर रहा है एक्सटीरियर एंगल पीएसी को। जो एडी है ना, सुनना, जो एडी है ना वो बाइसेक्ट कर रहा है एक्सटीरियर एंगल पीएसी को। अगर ये बाइसेक्ट कर रहा है मतलब कि ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर है, सिंपल सी बात है यार। अच्छा, और सीडी जो है वो पैरेलल है एबी के, सीडी जो है वो पैरेलल है एबी के, ये दोनों पैरेलल भी हैं, ये दोनों पैरेलल भी हैं। चलो बहुत शानदार है, बहुत सारी चीजें गिवन है। अब हमें शो करना है कि एंगल डीएसी बराबर है एंगल बीसीए के। कौन कौन सा एंगल की बात कर रहा है वो? वो बात कर रहा है एंगल डीएसी। डीएसी मतलब ये वाला एंगल बराबर है बीसीए के, बीसीए मतलब ये वाला एंगल के। अब यार अगर मेरे पास, अगर मेरे पास एबी और सीडी पैरेलल ना होके अगर एडी और बीसी पैरेलल होता तो मैं बता देता, तो मैं बता देता कि ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर है भाई ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। पर वो चीज तो मुझे गिवन ही नहीं दी इसने, मतलब क्वेश्चन ने भी दिमाग से खेला। अब फिर भी हम लोग कोशिश तो कर सकते हैं, एटलीस्ट, एटलीस्ट हम लोग क्या कर सकते हैं सर जी, कोशिश तो कर सकते हैं। हाँ कोशिश तो बिल्कुल कर सकते हैं। फिगर को हटा दिया पूरा। अब मैंने क्या बोला कि मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, सॉल्व कर रहा हूं। और मैंने सबसे पहले आते से ही क्या लिखा, गिवन लिखा। अच्छा क्या लिखा कि एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। मतलब अल्टीमेटली मुझे इधर से क्या इंफॉर्मेशन मिली कि जो अगर एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो एबी बराबर क्या होगा, एसी होगा। चलो एक चीज तो मुझे गिवन है, है ना, ठीक है। एडी बाइसेक्ट कर रहा है एक्सटीरियर एंगल पीएसी को, मतलब क्या, मतलब पीएडी बराबर डीएसी। और एक चीज और गिवन है मुझे, क्या कि पीएडी बराबर एंगल डीएसी है ना, पीएडी बराबर डीएसी, और सीडी पैरेलल है एबी के, सीडी पैरेलल है एबी के।
चलो ये चीज भी गिवन है। और क्या करना है, अब इन दोनों एंगल्स को बराबर करना है। अच्छा आ जाओ, आ जाओ, इन दोनों एंगल्स को बराबर करते हैं। टू प्रूफ, और लिखो एंगल डीएसी बराबर एंगल बीसीए। ठीक है जी, ठीक है। तो अब हम लोग करेंगे प्रूफ। क्या करेंगे? प्रूफ करेंगे। सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से। डीएसी, डीएसी ये वाला एंगल बराबर करना है बीसीए के, बीसीए के ये वाले एंगल के। कैसे करें यार? तो मेरे दिमाग में एक बात याद आई, वो ये बात याद आई कि आपको पता है जो एक्सटीरियर एंगल होता है ना ट्रायंगल का, एक ट्रायंगल का जो एक्सटीरियर एंगल होता है। अब सुनो, अब हम लोग प्रूफ में चीजें लिखते हैं। सबसे पहले तो क्या, सिंस ए बी बराबर एसी, तो एसी के अपोजिट वाला जो एंगल है वो एसी के अपोजिट वाले एंगल के, जो एसी के अपोजिट वाला, देखो ना एसी के अपोजिट वाला ये और एबी के अपोजिट वाला ये, दोनों एंगल आपस में बराबर। रीजन क्या, angles opposite to equal sides. ये वाले एंगल के अपोजिट ये वाली साइड, ये वाले एंगल के अपोजिट ये वाली साइड, दोनों क्या होंगी, बराबर होंगी। तो आपके पास जो एंगल सी और एंगल बी है वो बराबर होगा। रीजन जरूर लिख दीजिएगा कि angles opposite to equal sides are equal. Clear है? बहुत ज्यादा अच्छे से क्लियर है सर जी। चलो ये तो हो गई, ये तो एक चीज हम लोग लेके आ गए। अब एक बात ध्यान देना, जो एंगल आपके पास पीएसी है, ये पूरा एंगल जो आपके पास है वो आपको पता है sum of two interior angles of a triangle के बराबर है। एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो बराबर होता है sum of two interior angles के। सुनना, एक ट्रायंगल एबीसी का ये जो पीएसी है ये एक एक्सटीरियर एंगल है। सुनना, आपके पास ये जो एक ट्रायंगल एबीसी है इसमें जो पीएसी है ये एक एक्सटीरियर एंगल है, और जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो sum of two interior angles के बराबर होता है। तो अल्टीमेटली मैं क्या बोल रहा हूं कि जो पीएसी है आपके पास जो एंगल पीएसी है वो बराबर है, सुनना, वो बराबर है किसके, वो बराबर है एबीसी, मतलब एंगल बी और एंगल सी के। पर आप इसको ऐसे लिखो, एंगल एबीसी प्लस एसीबी, क्या एबीसी और एसीबी है ना, क्लियर हो गई इतनी सी चीज? हो गई सर जी, हो गई। अब इतनी सी चीज अगर आपको क्लियर हो गई तो अब आप क्या कर सकते हो, अब आप बोल सकते हो कि एडी क्या है, समझो यहां से एडी बाइसेक्ट कर रहा है एक्सटीरियर एंगल पीएसी को, तो मैं क्या बोलूंगा कि जो पीएसी है वो पीएडी और डीएसी के बराबर है। समझ रहे हो ना भाई बात को? अच्छा सर जी बिल्कुल समझ रहे हैं। लेकिन अब आप एक बात को और समझो कि अब आप सुनना एबीसी की जगह पे, सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना कि आप एबीसी की जगह पे, एबीसी की जगह पे आप एसी भी लिख सकते हो। यहां से आया ना यार, यहां से आया, इसको भी अगर हम अच्छे से लिखें तो सो एबी के अपोजिट वाला जो एंगल है कौन सा, एंगल एसीबी, एंगल एसीबी, और जो एंगल एसी के अपोजिट वाला एंगल है एंगल एबीसी, ये दोनों आपस में क्या होंगे जी, बराबर होंगे। तो मेरा ये कहना है एबीसी की जगह पे एसीबी लिख दो भाई, एबीसी की जगह पे एसीबी लिख दो। क्यों लिख रहे हैं हम लोग ऐसा? क्योंकि हम लोगों लिख सकते हैं यार। तो पीएसी, अच्छा यहां पर ना रीजन जरूर लिख देना, अगर ये चीज हुई है, अगर ये चीज हुई है तो ये चीज क्यों हुई, आप लोग लिख देना exterior angle of a triangle, ऐसा करके शॉर्ट में लिख दो बस, है ना, क्योंकि आपको पता ही है कि एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो sum of two interior angles के बराबर होता है ट्रायंगल के, है ना, exterior angle of a triangle. तो अब मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं एंगल पीएसी की जगह पे एबीसी, एबीसी की जगह पे मैं एसीबी लिख रहा हूं, क्लियर है ना, ठीक है। तो इसकी जगह पे मैंने क्या लिख दिया, एसीबी, और एसीबी की जगह पे तो एसीबी था ही, तो एंगल पीएसी बराबर दो गुना एंगल एसीबी। ये हो गई आपके पास पहली इक्वेशन, ये हो गई आपके पास पहली इक्वेशन। चलो बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। तो अब इतनी बात तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई सर जी कि ये वाला जो एंगल पीएसी है वो इस एंगल एसीबी के दो गुना है, जो ये वाला एंगल पीएसी है वो दो गुना है एंगल एसीबी के। एक चीज तो ये चीज हमने प्रूफ करी। और क्या कर सकते हैं, since AD bisects angle PAC, समझना यहां पर लिखना, एडी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है एंगल पीएसी को, तो अगर एडी बाइसेक्ट कर रहा है पीएसी को, एडी अगर बाइसेक्ट कर रहा है पीएसी को, सुनना, एडी अगर बाइसेक्ट कर रहा है पीएसी को, तो मैं ये बोल सकता हूं कि जो ये वाला एंगल है और जो ये वाला एंगल है वो प्लस करने पर मेरे पास क्या आएगा, पूरा एंगल पीएसी आएगा। तो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि एंगल पीएसी जो है वो angle PAD plus angle DAC के बराबर है, वो angle PAD plus angle DAC के बराबर है। ये बात आपको अच्छे से आ गई? हाँ सर जी आ गई। अब मुझे देखो बीसीए बोल दो या एसी बोल दो, मुझे इससे काम है, मुझे डीएसी से काम है, पीएडी से काम नहीं है। मुझे बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, मुझे इस पीएडी से काम नहीं है, तो इस पीएडी को मुझे क्या करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। और सिंपल सी बात है कि अगर ये इसको, अगर ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर है। अगर ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो आप इस चीज को समझ लो कि जो एंगल पीएडी है वो बराबर है एंगल डीएसी के। भाई बाइसेक्ट कर रहा है तो दोनों एंगल इक्वल होंगे। अच्छा, तो डीएसी की जगह पे पीएडी लिख सकता हूं, तो मैं लिख दूंगा पीएडी। तो अब और पीएडी के जगह पे डीएसी लिख दूंगा, तो पीएसी बराबर, जब मैं पीएडी की जगह पे डीएसी लिख दूंगा, जब मैं पीएडी की जगह पे डीएसी लिख दूंगा तो डीएसी और DAC twice of angle DAC. ठीक है सर जी, ये हो गई दूसरी इक्वेशन, ये हो गई दूसरी इक्वेशन। अब पहली और दूसरी इक्वेशन में एक चीज देखो, दोनों साइड पीएसी है तो इनके आरएचएस भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। समझना, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में आपके पास दोनों एलएचएस बराबर हैं तो आपके पास आरएचएस भी तो बराबर हो जाएंगे। समझना, इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड में एलएचएस बराबर है तो आरएचएस भी बराबर हो जाएंगे। तो यहां पर लिख दो, यहां पर लिख दो कि आपके पास from equation first and second we get twice of angle ACB, twice of angle ACB बराबर twice of angle DAC, twice of angle DAC. अरे मैं तो कह रहा हूं टू से टू काट दो, टू से टू काट दो, तो एसीबी देखो एसीबी और डीएसी आपस में बराबर आ गए, और यही चीज तो हमें प्रूफ करनी थी, यही चीज तो एसीबी बराबर डीएसी, यही चीज तो हमें प्रूफ करनी थी, हो गई प्रूफ। अच्छा चलो पहली चीज तो प्रूव हो गई, अब दूसरी चीज पे आओ। एबीसीडी एक पैरेललोग्राम है, सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है। अब ये पैरेललोग्राम कब होगा, जब मैं इनके अपोजिट एंगल्स को बराबर प्रूफ कर दूंगा, क्योंकि पैरेललोग्राम की खासियत ही यही है ना यार, पैरेललोग्राम की तो खासियत ही यही है। अच्छा तो मैंने क्या बोला, मैंने एक चीज बोली कि यार मेरे को ना कहीं ना कहीं से ये दोनों बराबर है, मतलब सीडी जो सीडी है वो पैरेलल है एबी के, है ना, ठीक है। तो यहां पे ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स क्या होंगे, बराबर होंगे, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर है, ठीक है ठीक है ठीक है। चलो एक चीज और, एक चीज और, आपके पास सीडी एबी के तो पैरेलल है, लेकिन अगर मैं कैसे भी करके एबी को एडी को बीसी के अगर पैरेलल कर दूं तो मैं क्या बोल सकता हूं, मैं बोल सकता हूं यार कि वो क्या है, एक पैरेललोग्राम हो जाएगा। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे कैसे भी करके ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर लेके आना पड़ेगा, है ना। तो अब समझो डीएसी या तो फिर सीएडी, डीएसी मैं कहां से लाऊंगा, चलो डीएसी मैं इधर से ले आऊंगा, ये डीएसी मैं इधर से ले आऊंगा, और एसीबी कहां से लाऊंगा भाई, देखो ना, अब डीएसी और एसीबी दोनों तो एंगल बराबर है यार, डीएसी और एसीबी दोनों एंगल्स तो बराबर है, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल है, और एसी एक ट्रांसवर्सल है, तो ये वाली लाइन इस लाइन के पैरेलल हो गई। भाई सिंपल यही लिख रहा हूं मैं, तो यही लिख रहा हूं कि आपके पास ये दोनों एंगल्स बराबर है, है ना। Since alternate interior angles are equal और एसी एक ट्रांसवर्सल है, और एसी क्या है जी, एक ट्रांसवर्सल है, तो एडी पैरेलल हो गई बीसी के, तो एडी पैरेलल हो गया बीसी के। चलो बहुत शानदार, एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, और तीसरी इक्वेशन ये। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो भाई। अब आपके पास एडी जो है वो पैरेलल हो गया बीसी के, सुनना, एडी जो है वो पैरेलल हो गया बीसी के, ठीक है, और आपके पास एबी पैरेलल है किसके, सीडी के, एबी पैरेलल है किसके, सीडी के। तो दोनों से आप क्या बोल सकते हो कि एक पैरेललोग्राम हो गया। तो मैं सेकंड पार्ट को यहां पर करूंगा, सेकंड पार्ट को, सेकंड पार्ट का सोल्यूशन है। तो आप क्या लिखोगे, सिंस अगर एडी पैरेलल हो गया बीसी के, जो कि कहां से पता चला, यहां से पता चला एडी पैरेलल है बीसी के, और आपके पास सीडी पैरेलल है एबी के, और and CD parallel to AB, तो आप क्या बोल सकते हो, देयरफॉर एबीसीडी क्या है मेरे भाई, एक पैरेललोग्राम है। क्या है, एक पैरेललोग्राम है। समझ गए बात को, बहुत अच्छे से समझ गए। तो ये हो गया आपके पास एग्जाम्पल नंबर थर्ड। एक बार जल्दी से मस्त प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया स्क्रीनशॉट, चलिए बहुत शानदार, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बस इतना ही था। तो बस यही काम है हमारे Magnet Brains का कि हम लोग तो ऐसे ही क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, वो भी किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, अगर आप लोग CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से है तो। क्योंकि हमारे पास दो तरीके के टॉप कोर्सेज हैं, एक तो इंग्लिश मीडियम और दूसरा हिंदी मीडियम। अगर आप लोग CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप लोगों के पास ये वाला चैनल है भाई, जिसको आपने अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा, तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। पता है क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे ना, तो यहाँ पे आपको सारे ही टीचर के, सारे क्लासेस के, सारे सब्जेक्ट के, सारे चैप्टर के, सारे टॉपिक्स के भी, सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिलेंगे।
आप कम्युनिटी के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट। आप हमारे लाइव सेशंस अटेंड कर सकते हो भैया वहां से, है ना, यहाँ से आप हमारे लाइव सेशंस अटेंड कर सकते हो। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, Grab E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अगर आपका कोई दोस्त, यार या कोई भी रिश्तेदार अगर हिंदी मीडियम से और वो पढ़ना चाहता है तो आप उसको बताइए Magnet Brains Hindi medium channel के बारे में, जो प्रोवाइड करता है भैया क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा मेरे दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.